चलिए आज बनाते हैं मसाला खिचड़ी। यहाँ पर मैंने आधा कटोरी मूंग दाल लिया है, छोटी कटोरी से। मूंग दाल को हम एक बड़े बाउल में डाल देंगे और एक कटोरी हम चावल लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम पानी और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ऐसे हम मल मल कर साफ़ कर लेंगे। दो से तीन पानी चावल और दाल को एक साथ धुल लेंगे हम। कुकर चढ़ा देंगे गैस पर या फिर इंडक्शन पे। इसमें डालेंगे हम तेल। तेल जब गर्म हो जाए, तेल में से धुआँ आने लगे, तब इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच जीरा। जीरा जब चटकने लगे, तब इसमें हम डालेंगे दस लहसुन कटे हुए और आधा चम्मच अदरक का टुकड़ा कटा हुआ। दो हरी मिर्च डाल देते हैं कट करके। अब इसे हम थोड़ा भून लेते हैं दो से तीन मिनट तक। लहसुन और अदरक का महक आने लगे। अब इसमें डालिए एक प्याज कटा हुआ। जब प्याज ब्राउन हो जाए तब इसमें डालेंगे मटर हम और आधा टमाटर मैंने कट करके डाला है। आप इसमें आलू के टुकड़े भी काट कर डाल सकते हैं, एक आलू काट कर या फिर डेढ़ आलू। और टमाटर को थोड़ा सा गला लेते हैं एक मिनट तक। अब इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला। अब मसालों को भी सब्जी के साथ भून लेते हैं अच्छी तरह। टमाटर में से जो पानी छोड़ेगा इसे मसाले अच्छी तरह भुन जाएँगे। मसाले तैयार हो चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे दाल और चावल जो धुलकर हमने रखे थे। ऐसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। अब इसे भी हम दो से तीन मिनट तक भून लेंगे अच्छी तरह। दो से तीन मिनट हो चुके हैं, हमारे चावल अलग-अलग हो चुके हैं, खिल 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 जा रहे हैं सब। कुकर के तल में पकड़ रहा है बार बार, इसे चलाते रहें। दो से तीन मिनट हो चुके हैं हमारे। अब इसमें हम डालेंगे दो ग्लास पानी। मैं यहाँ दो ग्लास पानी डाल रही हूँ। अगर आपको और गाढ़ी पतली खिचड़ी चाहिए तो ढाई ग्लास पानी डालें। अब इसमें डालेंगे हम नमक स्वाद के अनुसार। ऐसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे।
अब ढक्कन लगाएँगे और दो दो सीटी आने तक इंतज़ार करेंगे। अगर तुअर की दाल हो तो चार सीटी लगाएँ। ये मूंग की दाल थी इसलिए। देखिए हमारा खिचड़ी बनकर तैयार हो चुका है। मसालेदार खिचड़ी तैयार है। इसे मैं प्लेट में निकाल रही हूँ। मैं तो जा रही हूँ खाने। अगर आपको भी खाना हो तो आइए मिलकर खाते हैं। मसालेदार खिचड़ी तैयार है। मूली भी रख दिया, थोड़े से अचार, थोड़े से टमाटर। खाओ पियो।